दोस्तों, आज का वीडियो जो है वो है House construction पे कि जब हम घर बना लेते हैं तो हर घर में एक समस्या ज़रूर देखी जाती है, वो है cracks. मतलब हर जगह, हर कोई भी घर होगा, ऐसा घर कोई नहीं है जिसमें क्रैक ना दिखे। तो क्रैक के आने का Reason क्या होता है, उसको हम सही कैसे कर सकते हैं, और बेसिक अगर आप प्रिकॉशंस लोगे तो क्रैक कैसे आप रोक सकते हो, वो सब मैं आज आपको बताने वाला हूँ। सामने अभी आप क्रैक देख रहे हो, काफ़ी किस्म के क्रैक होते हैं, आपने देखा होगा वर्टिकल भी होते हैं, लंबे होते हैं, हॉरिजॉन्टल होते हैं, मतलब ऐसे लंबाई में और ऐसे डायगोनल टाइप। ये क्रैक क्यों आते हैं, इसका क्या Reason है, वो सब आज मैं आपको क्लियर करूंगा और ये भी बताऊंगा कि हम उसको कैसे सस्ते में सही कर सकते हैं और वो कौन से क्रैक हैं जो हार्मफुल नहीं है घर के लिए और जो कौन से डेंजरस होते हैं। ये डिपेंड करता है क्रैक की विड्थ पे कि विड्थ उसकी कितनी है। देखो point zero point one M M भी होते हैं और छः एम एम तक से दस एम एम तक भी क्रैक होते हैं। तो सबसे खतरनाक क्रैक कौन से होते हैं वो हम बात करेंगे। सबसे पहले सामने क्रैक देख रहे हो, इसकी कोई एक से दो एम एम इसकी विड्थ है। तो ये क्रैक हानिकारक है आपके घर के लिए कि नहीं? मैं अगर ऐसे अपने एक्सपीरियंस से बताएं या ऐसे भी जो है, जो तीन एम एम से छोटा क्रैक होता है कुछ जगहों पे, वो हार्मफुल नहीं है आपके घर के लिए, वो एक्सेप्टेबल है, कोई दिक्कत नहीं है। बस वो आपकी थोड़ा देखने में ख़राब लगेगा दीवार पे, लेकिन वो इतना हार्मफुल नहीं होता है। लेकिन जो चार एम एम से बड़ा क्रैक होता है वो हार्मफुल आपके घर के लिए हो सकता है। ये सामने आप देख रहे हो जो क्रैक, ये किस वजह से आया है? मेनली ऐसे क्रैक तीन Reason से आते हैं। एक तो आपने जो मोटार बनाया है उसकी रेशो प्रॉपर नहीं रखी है, जैसे हम प्लास्टर के लिए यूज़ कर रहे हैं वन रेशो बाई सिक्स, उसमें आपने लोचा मारा है तो वो हो सकता है। दूसरा, जो आपने सैंड यूज़ की है वो रिवर सैंड होगी तो उसमें मिट्टी हो सकती है, तो मिट्टी से भी ये cracks हो सकती है। तीसरा, Shrinkage क्रैक हो गए या प्रॉपर क्यूरिंग नहीं आपने की, तो वो भी मेन काज हो सकता है ऐसे क्रैक का। ऐसे क्रैक मोस्टली हर घर में देखे जाते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि स्पाइडर जैसे जाला जैसा बुनता है, तो वैसे क्रैक बन जाते हैं। वो भी क्यूरिंग आप प्रॉपर वे से नहीं करोगे तो वो क्रैक भी हो सकते हैं। मेनली जो खतरनाक क्रैक हैं वो मैं आगे अभी अच्छे से बताता हूँ आपको। पहले ये बेसिक देख लो। ऐसे क्रैक अगर आपके घर में दिखते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, इतनी इनसे डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये इतने हार्मफुल क्रैक नहीं होते। क्योंकि जो तीन एम एम से छोटा क्रैक है वो बेसिकली इतना हार्मफुल आपके लिए नहीं होगा, लेकिन जो बड़े क्रैक होंगे वो डेंजरस हो, हो सकते हैं और उनको हम प्रॉपर वे से सही कैसे करते हैं। सामने आप जो क्रैक देख रहे हो, जो मैं बात कर रहा था थोड़ी देर पहले, ये होते हैं प्रॉपर वे से क्यूरिंग नहीं की या आपकी सैंड अच्छी ना हो। और ये जो क्रैक है ये भी एक सेटलमेंट का Reason हो सकता है, सेटलमेंट या आपका जो बॉन्ड बनाई है ब्रिक की वो प्रॉपर वे से नहीं की गई हो, उससे भी सेटलमेंट होके ऐसे क्रैक दिखते हैं। लेकिन जो आज मैं मेनली मैं बात करने वाला था, जो डेंजरस क्रैक घर के लिए रहते हैं, उनको सही कैसे करते हैं, वो आते कैसे हैं, वो मैं बात स्टार्ट करता हूँ।
ऐसे क्रैक आपने मोस्टली घर में देखे होंगे, ज़्यादातर ये क्रैक दिखते नहीं है, लेकिन जहां दिखते हैं तो ये बहुत ज़्यादा खतरनाक क्रैक है। और इनको सही करने का तरीका क्या, देखो क्या होता है, जैसे आपकी ये दीवार है, एक मैंने एग्जांपल ले ली, ये दीवार है और एक डायगनली आपको दिखेगा क्रैक, ऐसे स्टीयर जैसी बनी होती है, मतलब ये ब्रिक रहती है जो छूट गई होती है, कम से कम छह से दस एम एम का बीच का अंतर आ गया होता है उन दोनों के बीच। ये क्या Reason होता है? और कभी कभार तो ऐसे भी दिखते हैं ये, मतलब ऐसे दिखेंगे, ऐसे आएंगे और सीधे मतलब वो wall के नीचे तक जाते हैं मोस्टली। वो क्रैक का Reason क्या होता है, और ये बहुत बड़ी चिंता है, वो Reason हो सकता है आपका नीचे सेटलमेंट हुई है, मतलब नीचे जो जगह थी वो बैठ गई है। अगर आपकी सॉइल थी, कोई कॉटन सॉइल थी, वो स्वेल हुई है या कॉन्ट्रैक्ट हुई है टेम्परेचर चेंजेस से, उसका Reason हो सकता है। या क्या हो सकता है, आपने प्लिंथ प्रोटेक्शन नहीं प्रोवाइड की है और पानी अंदर घुस गया और यहां से सेट, मतलब ये प्लिंथ बीम थोड़ा बैठ गया और ये दीवार इसके साथ बैठ जाएगी, ये वैसे ही ऊपर रहेगी, तो वो Reason हो सकता है। या आपकी Footing settlement हुई है, जो आपने नीचे फुटिंग दी है, जहां प्लिंथ बीम है वो नीचे बैठ गया है, ये मेनली Reason रहता है ऐसे cracks का। और ये बहुत ज्यादा खतरनाक चीज है, अगर ऐसे आपके घर में क्रैक दिखें तो वो खराब चीज है, उसको सही करना जरूरी है। तो इसको सही करने के लिए क्या है, सबसे पहले जो क्रैक आपको दिखो, ऐसे पॉसिबल हो तो आपको वहां अगर कंसल्टेंट मिलता है जो क्रैक को सही करते हैं, जिनका काम ही यही है, उनसे अगर आप करवाओगे तो बेस्ट है। लेकिन अगर मैं आपको अल्टरनेट बताऊं वहां पॉसिबल नहीं है, तो डॉक्टर फिक्सिट का दो टाइप के केमिकल आते हैं। एक होता है एक्स पेस्ट, आपको ऊपर फोटो पिक दिख रही होगी, एक होता है श्रिंकेज पेस्ट। ये दिखते तो कैसे हैं, जैसे बाल पुट्टी नहीं होती वैसे होते हैं, ये मार्केट से मिल जाते हैं, ज्यादा कॉस्टली भी नहीं है। इसको लगाने से क्या करोगे आप, पहले क्या करना है, जहां क्रैक है उसको प्रॉपर वे से, या तो वहां ग्राइंडर अवेलेबल है उसको थोड़ा थोड़ा काट दो, अंदर तक गहरा कर दो, या तो उसको प्रॉपर वे से साफ कर लो, अंदर पानी मार लो, उसको अच्छे से रब कर लो। वो कर लिया, उसके बाद उसको जैसे पानी मार लिया, थोड़ी देर उसको रहने दो, दस मिनट बाद क्या करना है, एक्स पेस्ट आपकी जो होगी वो पुट्टी की तरह होगी, उसको अच्छे से अंदर घुसा देना है, एक लेयर घुसा लिया, चार से छह घंटे तक उसको सूखने देना है। फिर थोड़ा जो स्पेस थोड़ी जो और बची होगी उसमें दूसरी लेयर उसमें डालनी है, फिल कर देनी है, अच्छे से प्रॉपर वे से फिल करनी है कि जगह नहीं बचे। फिल कर दी, उसको चार से छह घंटे रहने देना है। उसके बाद जो फाइनल लेयर मतलब उसकी फिनिशिंग आपको कर देनी है, उसी उसी से जो या एक्स पेस्ट आती है या श्रिंकेज पेस्ट जो डॉक्टर फिक्सिट की, बाकी कंपनीज की भी आती है, अच्छी होती है, लेकिन डॉक्टर फिक्सिट की हमने यूज करवाई है वो अच्छी होती है, वो कर दोगे फिल तो आपके क्रैक प्रॉपर वे से सही हो जाएंगे, ठीक है।
और दूसरे टाइप के जो क्रैक देखे जाते हैं, क्या होता है, ये कॉलम आ गया आपका और ये दीवार आ गई, बीच में दोनों के जॉइंट में क्रैक देखने को मिलता है। जैसे प्लास्टर हो जाता है या अभी दीवार हुई है तो क्रैक दिखना शुरू हो जाता है। तो ये तो क्रैक नॉर्मल है, इसको अवॉइड कर सकते हैं। मैं वीडियो डाली थी कि कॉलम और ब्रिक साथ साथ में करोगे उससे भी हो सकता है। प्रॉपर वे से अगर आप मोटार लगा के करोगे या हॉकिंग करके करोगे तब भी हो सकता है। लेकिन जब अब ये हो गया तो इसको सही कैसे करेंगे, एक वायर मैश आती है, जैसे मुर्गा जाली जिसे बोलते हैं, ऐसे दोनों तरफ तीन तीन इंच चढ़ा देनी है। ये मुर्गा जाली ऐसे जो आपने देखी होगी सबने, वो मार्केट में आपको मिल जाएगी। दोनों तरफ चढ़ा लेनी है, उसके बाद इसके ऊपर प्लास्टर करना है, तो आपको ये cracks नहीं दिखेंगे, ठीक है। और एक और क्रैक आपको दिखते हैं, जैसे विंडो है, विंडो से ऐसे ऐसे क्रैक निकले होते हैं। ये भी मतलब एक लगा लो सेटलमेंट का ही है हिस्सा है कि क्या होता है, जो दीवार का लोड होता है वो कहीं ज्यादा हो जाता है, कहीं कम हो जाता है, तो उसकी वजह से ये cracks मोस्टली देखने को मिलते हैं, ठीक है। इसको अवॉइड कैसे करना है कि कॉलम प्रोवाइड, मतलब मैं तो यही प्रेफर करता हूं कि लोड बेरिंग स्ट्रक्चर कम बनाओ, लोड बेरिंग स्ट्रक्चर में ज्यादा cracks देखने को मिलते हैं। तो कॉलम जब आपने प्रोवाइड किए होंगे तो जो लोड होगा वो कॉलम पे जाएगा, दीवार पे नहीं जाएगा। जहां कटआउट होगा आपका, जहां विंडो होगी, वहां ये क्रैक ऐसे क्रैक देखने को कम मिलते हैं। तो मेनली यही क्रैक मैंने जो कहा आपके जो लगभग चार एम एम से छह एम एम जो क्रैक दिखते हैं वो मोस्टली किससे आते हैं, यहाँ पे जो आपने जॉइंट प्रोवाइड किया होता है ब्रिक में वो प्रॉपर वे से नहीं किया होता है, उसकी वजह से सेटलमेंट हो जाती है, या फुटिंग, मेनली Footing settlement से ही वो क्रैक देखने को मिलते हैं। और बाकी जो तीन एम एम से छोटे क्रैक होते हैं वो उनकी कोई इतनी ज्यादा समस्या नहीं है, लेकिन आप उनको सही कर सकते हो इसी डॉक्टर फिक्सिट पेस्ट से। बाकी वो आपके घर के लिए इतने हानिकारक नहीं होते, वो मोस्टली आते हैं या तो आपने क्यूरिंग प्रॉपर वे से नहीं की, या तो ज्यादातर तो आती वही है कि प्लास्टर अच्छे से किया नहीं है, उसमें जो सैंड सीमेंट की रेशियो प्रॉपर नहीं डाली है, या जो सैंड यूज की है वो मोटी सैंड है, उस वो Reason भी हो सकती हैं। बाकी एक टेम्परेचर चेंजेस पे जो Shrinkage cracks आती हैं, ठंड में अगर आप घर बनाओगे तब भी cracks शो होते हैं, गर्मी में अगर ज्यादा गर्मी होगी तब भी cracks वो छोटे छोटे शो होते हैं, उनकी कोई दिक्कत इतनी ज्यादा नहीं होती है। और इसके रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चन पूछने हैं आप कमेंट करो, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। Thank you guys.